हलो और वेलकम टू फूचर क्लिक्स दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एलपा सीरीज के जो कैमरे हैं उनके अंदर बेस्ट वीडियो सुटिंग के लिए किस परकार की सेटिंग्स काम में ली जाती है या फिर बहुत सारे ऐसे फोटोग्राफर्स हैं या न्यू कमर्स हैं जिनको यह कन्फूजन रहता है कि फ्रेम रेट क्या होती है विट रेट क्या होती है फाइल फॉर्मेट क्या होता है और यह किस परकार से आपके work पे effect करते हैं तो यह सारी जानकारी आज मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ क्योंकि जब तक आप इन सारी features या settings को proper नहीं जान पाएंगे तो आप अच्छी quality का video record नहीं कर सकते तो इस वीडियो में आज मैं आपको यह बताऊँगा कि आप alpha series के camera हैं उनमें किस तरह की video settings apply करते हैं या फिर कर सकते हैं जिससे आपको proper result मिले साथी साथ आपको मैं यहाँ पे पहले यह बताता हूँ वीडियो आगे start करने से पहले कि बहुत सारी photographers में यह confused रहते हैं ब्रोड कास्टिंग स्टेंडर्ड को यूज मिले जाता है यह camera में किस परकार से सेट किया जाता है या इसकी सेटिंग से वह काँ पर होती है मैं आपको अभी अपने camera के उपर बताऊंगा तो आप वीडियो में बने रहे हैं अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आदोस्तों आगे भी मैं बहुत सारी वीडियो आपको देता रहूँगा फोटोग्राफी से लेटेट तो आप चैनल को सब्सक्राइब जुरूर कीजिएगा जिससे हमारा मनोबल बढ़ता रहता है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप चलते हैं अपने camera के उपर पहले तुम आपको यह बता देता हूं कि मेरे पास जो यह camera है यह sonica alpha series का 73 camera है तो आपको मैं सारा जो वीडियो बेस्ट वीडियो सेटिंग से वो इसी camera पर बताने वाला हूं अगर आपके पास भी यह camera है तो आप मेरे साथ साथ सारी settings को समझ सकते हैं तो पहले सबसे पहले मैं अभी जो NTSC और PAL broadcasting standard की बात कर रहा था तो आपको यह सारी चीज हो है उपर जैसे आप इदर राइट हैंड की तरफ आएंगे तो suitcase menu मिलेगी suitcase menu में आप नीचे आजाईए और page number two पे आजाईए टूपे आपको NTSC और PAL selector यह option मिलेगा इस पे आप OK कीजिए और जब भी आप इसको change करेंगे तो आपका camera है वह reboot या फिर restart होने के लिए बोल लीजिए क्योंकि Asian regions के अंदर जो broadcasting standard है वह पाल ही तो अब बात करते हैं best video settings के बारे में तो आप सबसे पहले menu के अंदर आईए हम पहले चेक करते हैं कि यह जो file format होती है यह क्या होता है यह कहां पे camera के अंदर होती है सारी चीज़े आपको मैं भी इसमें बताता हूं तो आ यहां पे तीन file format दिये गए हैं उपर XAVC-S 4K है बीच के अंदर XAVC-S HD है और नीचे AVC-HD है तो सबसे पहले यहां पे समझने वाली बात यह है कि आपका अगर camera 4K supported है तो आपको सबसे पहले जो file format है वह XAVC-S 4K को apply करना है इसको apply करने के बाद आपका जो camera है वह 4K video shoot करेगा इसके जस्ट नीचे XAVC-S HD यह file format आपको बिलेगा अगर आपको full HD के अंदर recording करनी है तो आपको यह file format apply करना है और नीचे AVC-HD है यह file format भी HD को ही support करने वाला है लेकिन यह format है वह काफी पुराना है और sony का जो पुराने camera है चाहे वो DSLR हो या फिर आपके handy camera हो या फिर handheld जो भी camera है उन सारे cameras में आपको यह file format मिल जाता है क्योंकि बहुत सारे ऐसे TVs या फिर ऐसे monitors हैं जो इस file format को ही support करते हैं तो यह तीन तरह के format है अभी यहां पे जो XAVC-S HD है यह format sony का खुद का file format डिजाइन किया गया है आपको हर camera के अंदर यह file format मिल जाता है बाकी cameras में क्या होता है कि उनका खुद का file format system नहीं होता है वो किसी दूसरे company से file format purchase करते हैं और अपने camera के अंदर install करवाते हैं तो मैं भी लगबग अपने video shooting में यह XAVC-S HD जो की full HD file format है इसको यूज में लेता हूँ तो यहाँ पर तीनों चीज़े आपको confirm हो गई अगर आपको 4K सूट करना है तो आप उपर वाले XAVC-S 4K को select किजिए और अगर आप full HD में work करना चाहते तो आप second option XAVC-S HD को यूज में लेंगे तो यह तीन तरह के file format आपको इस एलफा सेटिंग के camera में मिल जाते हैं अब चलते है recording setting का जो feature है इसके अंदर यहाँ पर आपको काफी सारी चीजे पहले से मिलेगी अब confusion यहाँ पर होता है कि आप किस परकार से इस setting को use करते हैं तो सबसे पहले तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि यह जो सारी settings दे रखिये यहाँ पर यह क्या है आपको पहले जैसे 50p, 50m, 50p, 25m यह क्या क्या चीजे हैं तो यहाँ पर आपको जैसे इससे पहले मैंने आपको file format बताया था और यहाँ पर जो आपको settings मिल रही है यह मिल रही है आपको जो वीडियो आपका record होगा उसका जो frame rate है वो क्या होगा तो यहाँ पर जैसे 50p है यह frame rate है यहाँ पर जैसे 25 है यह frame rate है यहाँ पर आपको 100p मिल रहा है यह frame rate है तो यह सारी चीजे आपको यहाँ पर मिल जाती ह साथ-साथ यहां पर आपको लास्ट में जैसे 50p 50m तो 50m का यहां पर क्या मतलब है तो 50m का मतलब है 50mb per second आपका जो camera है वो 50mb का जो data है वो per second यूज लेगा यहां पर 50p यह तो हो गया 50p का मतलब है 50 frame per second और 50m का मतलब हो गया 50mb per second का data आपका यूज गरेगा तो यह चीज़े यहां पर confusion करने वाली है लेकिन समझने में इसमें अगर आसानी हो जाती है तो फिर आप आप आराम से अपना work कर सकते हो जैसे यहां पर 25P 50M तो 25P यह फ्रेम रेट है और 50MB पर सेकंड आपका जो डेटा है वो यानि आपके जो memory card है उसमें आपका जो डेटा है वो राइट होगा अब यहां पर नीचे अगर आपको 25P 60M दिख रहा है तो 25 पर सेकंड का तो फ्रेम रेट हो गया और 16MB पर सेकंड का बिट रेट हो गया आप इनको 50M 25M 50M 16M यह सारे बिट रेट है जो कि आपके memory card में जो आपकी memory यूज होती है और camera आपका रिकोर्ड वीडियो रिकोर्ड करता है या उस वीडियो को आपके memory card में सेव करवाएगा तो वह जो डेटा है ना वह आपको यहां पर बिट रेट के अंदर सो करता है जैसे यहां पर 100P 100M अगर हम स्लो मोशन सूट कर रहे हैं तो इस सेटिंग को अपलाई करते हैं क्योंकि इसमें क्या होता है कि बहुत सारी उसमें डीटेल आपको मिलेगी तो यह सारी चीज़ें आपको यहां पर करनी हैं तो बेस्ट अगर हम सेटिंग की बात करें तो यह करता है आपका जो वर्क है अगर वो बहुत हाई प्रोफेशनल वर्क है तो आप लगबग 50p, 50m का जो फाइल फॉर्मेट है उस पे आप वर्क कीजिए अगर आपको स्लो मोशन सूट करने है तो आप 100p, 100m पे सूट करिए हाला कि यहां पर जो स्लो मोशन की अगर हम बात करें तो आपका जो कैमरा है उसमें भी आजकल स्लो मोशन का जो फीचर है वो एड़ कर दिया को मिल जाती है अब यह डिपेंड करता है आपके फाइल फॉर्मेट पे भी जैसे अगर मैं बात करूं जैसे फाइल फॉर्मेट है मैं 4K को स्लेक्ट करता हूं और अब रिकोर्डिंग सेटिंग को करता हूं तो यहां पे आपको दो ही ओप्शन मिलेंगे 4K के अंदर क्यों आपका 25, 60M यह दोनों फाइल फॉर्मेट आपको यूज करने देगा अगर मैं बात करूं जो दूसरा अपना फुल एस्टी का एक्स एवी सी एस्टी फॉर्मेट है इसमें अपने को रिकोर्डिंग सेटिंग्स में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 तरीके के फाइल फॉर्मेट मिलेंगे जिसमें आपको 6 तरीके की फ्रेम रेट और बिट रेट के ओप्शन मिल जाते हैं इसके अलावा अगर मैं बात करूं थार्ड नमर का जो फाइल फॉर्मेट है उसकी एवी सी एस्टी की तो इसके अंदर अपने को दो स्टेंडर्ड मिलते हैं 50i24m और 50i17m यानि इसमें जो तो आपका वीडियो रिकोर्ड होगा वह बहुत ही कम बिट रेट पे रिकोर्ड होने वाला है उसमें आपको बैतर क्वालिटी तो नहीं मिलेगी लेकिन अगर कई बार हमारे पास सिच्वेशन ऐसी हो जाती है कि जैसे महां लोग कैमरा का जो मेमरी कार्ड हो फुल होने वा कार्णलो मैंने के लिकोरड किया है सेट किया है और अगर आप आप जैसे आपको टाइम दिखा रहा है embraced 99 अगर मैं यहां से से फाइल फोर्मेट बिचेंज करता हूं चेंज कर लेक्र clinical फिव्टिय केंज ने चन्लोग तो इस शर्टिंग्स को जैसे अप्लाई करता हूं तो आपको क्या टाइम मिलेगा अभी आप देखते हैं केवल 45 मिनिट क्यों इसका जो रिजन है वो क्या है रिजन इसका यह है कि यहां पे जो आपका बिट रेड था वो काफी हाई हो गया है यह हैं यह हैंड्रेड MPPS हो गय कम हो जाता है तो इस तरह से आप इस फाइल फॉरमेट को समझ सकते हैं और फाइल है फॉरमेट को है अगर इसको अप्लाई गर देता हूं तो फिर क्या अपने को मिलता है इसमें आपको दो फ्रेम रेट मिलती है आपकिसी को भी जैसे 24 या 17 कोई सा भी इसमें से कर लो एक यह पर आपन देखते हैं Can t Camera O.K. change करते हैं इस में क्या करते वह अब देखते हैं कि क्या अपने को time मिल रहा है अब ही आप देखिए 4 गंटा 50 मीनिट का time यानिन प्वल these। का time वहा क्या क्या सकाउत है वहां कितना ज्यादा time अपने को मिल रहा है इस सेटिंग्स को कर सकते हैं अन्य तायम फूल एस्टी में ही अपने का अपना जो वर्क है वो करते रहेंगे तो यह सारी चीज़ें आपको यहां पर समझना है फूल एस्टी में सेव कर दीजिए और इसमें भी फॉर्मेट फ्रेम रेट वह आप 50 फी 50 एम या फिर 50 फी 25 यह दोनों आप अपलाई कर सकते हैं मैं ज्यादा तर अपने वीडियो के अंदर 50 फ्रेम पर सेकंड 50 एम पर सेकंड की जो फ्रेम रेट है वो उसको यूज करता हूं इसके बाद में हम बात करते हैं स्लो मोशन की यहां पर एसेंड क्यू सेटिंग भी दी गई है तो दोस्तों इसमें रिकोर्डिंग जो सेटिंग है वह यहां पर फ्रेम पर सेकंड कर सकते हो अगर आपको वन वन का मतलब यहां पर है कि अगर आप टाइम लेफ्स वीडियो सूट करना चाहते हैं तो आप व सेकंड या फिर टू फ्रेम पर सेकंड जितनी आपलो करूगे फ्रेम रेट ते लिए आपका भैतरी टाइम मोशन वीडियो त्यार होगी को सेखं़ कर सकते हैं दोस्तों यह अ अपनी नोर्मल बेशिक सेटिंग जो कि sony के alpha series के जो camera है उनमें आप use कर सकते हैं और एक video शांदार तरीके से record कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों मैं समझता हूं कि आप अब file format, width rate, frame rate ये क्या होती है ये किस परकार से आपके camera के अंदर effect करती है ये फिर आपका जो video record होता है उसमें आपको किस परकार से ये effect करती है अगर आपको पूरी जानकारी नहीं थी तो मैं आशा करता हूं कि आपको इस video से कुछ तो love हुआ होगा तो video को फसंद कीजिए, video को like कीजिए, channel को subscribe कीजिए, इस तरह के videos आपको मैं काफी आने वाले time में देने वाला हूं तो चलिए मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए thank you